तो जैसा कि अब आप सब देखी रहे होंगे कि यहां कुर्सियां बदल गई बदले नहीं यह कहेंगे कि थोड़ी सी बढ़ गई और उसके पीछे वज़े यह है कि अब सिर्फ इंडिविजूल्स नहीं बैठने वाले हैं यहां एक टीम बैठने वाली है हम बात कर रहे हैं भारतिये महिला क्रिकेट टीम की वर्लकप का फाइनल मैच भले ही वो अपने नाम ना कर पाई हो लेकिन बाजी वो जरूर मार गई जिस खेल को किसी वक्त पर जेंटलमेंस गेम कहा जाता था आज भारत में उसी खेल में लेडीज इतिहास लिख रही है इस ट्रसबे के साथ कि हम किसी से कम नहीं भारतिये महिलात क्रिकेट टीम की स्टार खिलाडियों को सवालों की गुगली डालने के लिए आ रही है अप्शा अंजली शुक्रिया अंजली इंदरों बहुत सारे लोग टीवी चैनल ओन करने से थोगा सा कत्राते हैं जो लोग हमें मिलते हैं वो हमें कहते हैं कि जब भी टीवी निउस देखो यहां पर देहस नहीं हो रही होती जगड़ा हो रहा होता है लोग लड़ रहे होते हैं खुश होने की कोई बात नहीं होती लोग परिशान होते हैं तकलीफ में होते हैं नाइंसाफी की कहानिया होती है इसलिए उन्हें न्यूस चैनल्स देखने से थोड़ी सी तकलीफ होने लगी है लेकिन हमें मालूम है कि इस सब के बीच कुछ लोगों के पास हमारी खुशियों की चाबी भी होती है और इस साल जिस एक टीम ने हमें बहुत सारी खुशी दी वो है भारतिय महिला क्रिकेट टीम वर्ल कप फाइनल में पहुँचे बहुत छोटे से फासले से उस खिताब को नहीं जीत पाए लेकिन तब भी हमें उन पर बहुत बहुत गर्व है और आज बातचीत के लिए हमारे साथ इस टीम के तीन सदस से मौझूद है प्लीज वेलकम मिताली राज अप्लीज के बारे में वैसे तो बहुत लोग बहुत कुछ जानते हैं प्लीज बैठिये मिताली लेकिन बहुत कम लोगों को पता है कि ये एक लौती भारती एक अपतान है जो पुरुष और महिला दोनों क्रिकेट को मिलाकर जिन्होंने दो वर्ल्ड कप फाइनल्स खेले हैं पुरुषों में भी कोई ये नहीं कर पाया है अब दूसरी हमारी आज की जो महमान है जूलन गोस्वामी है जूलन सिर्फ भारत में नहीं बलकि दुनिया भर की तेज गेंबाजों के लिए अपनी हीरों हैं इनकी हाइट इनका दबदबा तमाम लोग इनके कायल हो जाते हैं जहां भी एमाच केलने जाती हैं और तीसरी हमारी महमान है पूनम राउत युवा खिलाडी पूनम ने इस वर्ल्ड काप फाइनल में सबसे बड़ा स्कॉर बनाया शायद हार की बहुत ज़्यादा तकलीव भी पूनम को हुई सफर महिला क्रिकेटर का लंबा होता है और ये तीरों चेहरे जो आज हमारे साथ हैं ये बदलाओ लाने में इस वक्त जो महिलाएं बड़ी भूमिका निभा रही हैं उनमें से एक हैं मिताली आप से शुरू करूंगी मैं अठारा साल से आप क्रिकेट कहेल रही हैं और इस गेम को अलग अलग तरह से बदलाओं से गुजरते देखा होगा दो वर्लकप आपने फाइनल खेले क्या फर्क था उस वर्लकप में और इस वर्लकप में क्योंकि इस बार हमने देखा लोग emotional हो रहे थे, जगा-जगा TV ओन था, आपके लिए तालियां बज रही थी, आपको खुद को कैसा लग रहा था? Well, 2005 जो World Cup था, हम लोग उस वक्त एक अलग बोर्ड के अंडर थे, Women's Cricket Association of India, और 2007 में ही हम लोग BCCI के Amrila में आये हैं, जो दो फारक है इन दोनों World Cup में, यह है कि 2005 में मैचे टेलिवाइज नहीं थे, इवन जो फाइनल्स हम खेले अस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, वो मैच भी टेलिवाइज नहीं था, और उन दिनों तो सोचल मीडिया तो शायद सिर्फ FB होगा, Twitter and Instagram कुछ भी नहीं था, तो सोचल प्लाटफॉर्म पे हम लोग उस World Cup को प्रमोट नहीं कर पाए, लेकिन इस बार ICC, BCCI ने बहुत अच्छा मार्केटिंग किया World Cup का, और जिस तरीके से उन्होंने प्रमोट किया Twitter पे, यहां तक कि हम लोग, जब मुझे पता चला कि हमारे Prime Minister ने ट्वीट किया है, तो यह बहुत गर्ब की बात ही हम सब के लिए, हमारे सारे प्लेयर्स के लिए क्यूंकि बहुत ही कम ऐसे टाइम आता है लाइफ में कि आपके Prime Minister या President जैसे लोग आपको tweet कर रहे हैं, आपको follow कर रहे हैं आपके matches और I think basically क्यूंकि matches televised थे, लोग देखने लगें, तो लोगों की खुद की एक opinion बन रही थी women's cricket को देखके, और I think आज तक लोग काफी men's cricket को देख देखके, suddenly women's cricket को देखने लगें, तो वो चेंज, वो बदलाव जो है, वो काफी positive राया women's cricket के लिए, मतलब TV पर जब cricket आया women's cricket तब सब कुछ बदल गया, जूलन, आपने भी चार World Cups खेले हैं, दो फाइनल भी खेले हैं, इस बार ऐसा क्या हो रहा था, क्या चल रहा था लोगों के बीच और क्या उसका असा टीम में भी हो रहा था? देखिए, प्रेशा तो था ही बहुत, वलकाप खेलने जाना प्रेशा तो रहता है, हम लोग जैसे लास दो तीन वलकाप, इंक्लूडिंग T20 अलसों, हम लोगों ने उतना अच्छा परफॉर्मेंस ने किया, मितालियार मेरे हमेशा डिसकेशन ही होते थे, हमें वलकाप में अच्छा परफॉर्म करना, वलकाप जैसे इवेंट में अच्छा खेलना, क्योंकि हम लोग अपने निव जेनरेशन के सामने अच्छा एग्जेंपल सेट करें, यह हम लोग काफी बार डिसकेशन करते गए, इस वलकाप में भी अजित हम लोग की, जो हम लोग अच्छा करेंगे, मैच बाइ मैच कहलेंगे, जैसे हम जीतते जाएंगे, तो एक्सपेक्शन बढ़ते जाएगा, जैसे इस वालकाप में एक टीम का एक एक पर्फॉर्म कीया, कोई एक इंडिविजूल के उपर डिपें नहीं होते थे, but इस बर हम लोगों ने सबने अपना जो responsibility था, बहुत अच्छा तरीका से हम लोगों ने handle किया, and इस World Cup में सबसे अच्छा चीज जो मुझे लगा अभी तक सबने इने परफॉमेंस किया, one day Mithali perform, one day Poonam perform, एक दिन Harman ने परफॉम किया, असमिती मंदा ने ने, World Cup का, जो momentum था, वो बना दिया, बोलिंग में भी same हुआ, एक दिन मैंने perform की, एक दिन कोई और ने perform किया, जिसको जो responsibility देते गए और वो responsibility को बहुत अच्छा तरीका से निभा रहे थे, and जब team आप जीते रहते हो, तो एक मोहल अच्छा क्रिए होता है, and secondly, हम लोग एक दुसरे का performance enjoy कर रहे थे, जो बहुत-बहुत important बात होता है, team sports में, basically, आप जब तक एक दुसरे का performance enjoy नहीं करोगे, तो आप अच्छा मोहल create नहीं कर सकते हो, so I think, I think in support step के बहुत बढ़ा रोल है, support step ने भी बहुत अच्छा तरीका से हम लोग का handle किया, and जब Julian fans आते थे, तो क्या-क्या बोलते थे आपको? बहुत कुछ, बहुत कुछ, बहुत कुछ, वो लोग के एक ही बात थे, जीतना है, and basically, India-Pakistan match के दिन तो ऐसा था, जो हम लोग racing room से ground तक जानी पा रहे थे, इतना fan, एक साइट Pakistan के है, एक साइट India के है, बट उसमें एक चीज अच्छा लगा, जब हम लोग मैं जीते, Pakistan fan आके हम लोग को भोल रहे, आप लोग ने बहुत अच्छा cricket खेले, हम लोग बहुत बहुत प्राउट फिल कर रहे आप लोग के लिए, अच्छा लगा मेरको क्योंकि ऐसे, तीम हम लोग ने परफॉर्मेंस की और सबने अप्रिशेट किया, एकस्पेक्टेशन बढ़ते गए, बट हमें पता था हम लोग को अच्छा जब तक, मनला जितना लंबा है, उस fan को लंबा कर सकते, क्योंकि जज दिन अच्छा नहीं कर होगे तो सब क्रिटिसाइज करेंगे, हम लोग को यह भी पता था, बट हम लोग मैच बाइच अनलाइज करते गए और खेलते गए आगे, पुनम, आपने 86 रंस बनाए फाइनल में, ओपनिंग करते हुए, आपको यह उमीद होगी वो रन बनाते हुए कि यह मैच जीतना ही जीतना है, लेकिन वो नहीं हो पाया, और आपने मुझे पता है, सौरी बोला उसके बाद इंडियन फैंस को, लेकिन जब आप वापस आई, तो सब लोग गार्लंड लेके, फूल माला हैं, सब लेके आपके लिए खड़े थे, तो दुख थोड़ा कम हो गया? हाँ, बिल्कुल, क्योंकि मतलब सोचा नहीं तक अभी ऐसे होगा, क्योंकि हम जब वर्ल्ड कप खेल रहे थे, तब ही, आपके पता नहीं चल रहा था कि क्या हो रहा है इंडिया में, लेकिन काफी लोगों से सून रहे थे, और ममी डैडी इसे भी सून रही थी, कि स्क्रीन लगे हुए, आपकी मैचेस देखने के लिए, और काफी लोग बहुत खूश है, जब हमने पाकिसान को हमने हराया, तब मतलब काफी लोग वही बोलते ही, कि आपने पाकिसान को हराया, महाँ पर ही वल्ल कप जीत गए, तो ये सब सुनने को मिल रहा था, जब मैं चली गई, मतलब लोग लिटरली पागल हो रहे थे, मतलब मैंने सोचा ही नहीं था, मुझे, मैं तो उसी दूख में थी, जो मतलब मैं रन नहीं कर पाई, नौरन बचे थे, और जब मैं आउट हो गई, कुछ 38 रंस बच गए थे, तो मैं बस उसी में चल रही थी, जब मैं घर पहुच मतलब मैंने से काफी सारी पॉजिटिव चीजे मैंने सीखी, इन फैक्ट मेरे टीम ने भी मतलब हम बहुत कुछ सीखे, क्योंकि हम पहली बार फाइनल मैच जैसे सीनियर्स मिताली दी और जूलन दी मतलब उन्होंने सेकेंड टाइम खेला और हम बाकी के जो लोग थे, प्ल सिर्फ हमें एफट्स देने हम जितने हंड्रेड से जादा जितना हम एफट्स दे सकते हम देंगे सब कुछ नहीं पता था कि बोरी वेली में श्यामियाना टेंट लगा के सब लोग मैच देख रहे हैं यह सब कुछ नहीं पता था नहीं ममी बापा ने जिश आइडिया दे वोमिन्स क्रिकेटर्स के लिए इंडिया की जो वोमिन्स क्रिकेट हम जहां पर हमारी स्टैंडर्ड है वहां से पता चलने वाली थी कि हम फाइनल में कैसे खेल रहे हैं तो जिश फोकस हम फाइनल पर कर रहे थे और उसके बाद जब मैं घर पे गई तो मतलब बहुत ही सब पता होती है कि एक-एक मैच कैसे जीता जा रहा है क्या हो रहा है लेकिन यहां पर जितने लोग बात कर रहे थे मीडिया में या जेंडरिली भी एक्सपर्स उनका सब का यह कहना था कि मिताली इस उन दे वर्ज फ क्रीटिंग हिस्टरी अगर वो यह कर लेगी तो यह हमे बहुत अच्छी क्वालिटी टीम है और जो हमने प्रिपरेशन किये वर्ल्ड कप के पहले जितने भी मैचेज के लें क्वालिफायर्स और सौत अफरीका में अज़ टीम सारे लड़कियां फॉर्म में थी मुमेंटम हमने बनाया है और जिस तरीके से हमने शुरू किया था काफी अच्छा रहा है और फिर उमीद थी कि हम लोग सेमी फाइनल जरूर पहुंचना चाहिए क्यूंकि सेमी फाइनल्स के बाद जो है एक अच्छा दिन अगर हम लोग अच्छा क्रिकेट केल सकते हैं तो हम लोग फाइनल्स आ सकते हैं फिर हम एक और उपर्चुनिटी क् क्योंकि इस बार जो प्लाटफॉर्म ICC और BCCI ने दिया है हमारे लिए बहुत बड़ी प्लाटफॉर्म है अगर लोग देख रहे हैं तो हमेशा आपकी best brand of cricket खेलनी चाहिए क्योंकि as a player भी आपको motivation मिलेगा दूसरा यह कि as a sport, India में women's cricket को एक opportunity है कि उसको एक brand बना सकते हैं और वो तब हो सकते हैं जब आप जीतेंगे matches, जब आप अच्छा cricket केलेंगे, जब लोग देख रहे हैं तो यह World Cup मेरे लिए यही important रहा है क्योंकि मैं आगी कि जो women's cricket है, future जो है यह World Cup उसको बना सकता है, इसलिए मेरे लिए यह World Cup बहुत important था अभी T20 World Cup बाकी है जीतने के लिए T20 में तो क्योंकि जिस तरीके से team ने one day में खेला है तो जाहिर सी बातें लोग बहुत उमीदें रखेंगे T20 में की team ऐसे ही perform करे जूलन, आपने इस World Cup के बाद यह कहा कि जब तक Indian Women's Team एक ICC event नहीं जीतेगी तब तक आपको चोट कहीं न कहीं दिल में रहेगी और उसका मौका अभी है, हालां कि आपने यह भी कहा है कि आप 34 साल की है और अगले World Cup में आपको शूर नहीं है कि होंगी या नहीं लेकिन यह है कि ICC काये के event आप अभी भी जीतने की कोशिश पूरे करेंगी देखे, वर्लकप तो एक ही बार आता है, मतलब चार साल में एक बार आता है चार साल में बहुत कुछ चेंजे हो जाते हैं, हमें कुछ पता नहीं होता हम कहां पे रहेंगे चार साल के बाद बट हाँ, एक चीज है, मीडियम पेसल को उतना दीन फीट रहना एक बहुत बहुत बड़ा चैलेंज है तो इतना लंबा फ्युचर कम प्लान इस प्लाटफॉम में रहें के मैं बोल नहीं सकती है बट यस, T20 World Cup एक सामने गोल है, कॉमन गोल है हम सब के लिए तो एज़ टीम कोशिश करेंगे, हम लोग इस T20 World Cup में अच्छा परफॉरमेंस करेंगे क्युकि लास्ट World Cup भी हम लोग जब फाइनल खेलते हुए आये तो बहुत बुरा लगा था अपसेट थे बट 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 बुरा लगा था उपसेट थे बट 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 खेल रही थी क्युकि मैच सबने देखा सबको पता है उस सिचेशन से मैच हरना मतलब मतलब अपएक्स्पें नहीं कर सकते हो कैसे करोगे आप एक्स्पें क्यूंकि उस जगह पे हम लोग हरन नहीं सकते जब तक हम लोग क्योंकि मेरा एक ड्रीम रहा हमेशा जो वर्लकप जीतना है क्योंकि टीम स्पोर्ट से यहां पर इंडिविजियल परफॉर्मेंस बहुत कम मैटर करते इंड़ पूछा जाता है मिताली हारे पुनाम हारे या जुलन हारे वो नहीं पूछते इंड़ पूछा जाते है कौन हारे इंडिया हारे वो मुझे बहुत चुकता है तो इसलिए मेरा यही था जो वर्लकप जीतो तो उसी दिन एक जो सपना है वो पूरा होगा क्योंकि मैंने वर्लकप देखके अपने क्रिकेट खेलना शुरू की तो मेरा मैंन में वही था विट्री लाब त्रो अच्छा कहले तो ओ दुबारा एक उपर्चुनिटी है और यहां लुकी यहां लोगो जो निए पिर से क्मोगा मिल रहे वल्लकप जैसे टोनमें प्रफोर्मेंस करके वह जो जो ड्रीम है अम तीम एंटर इंडियन तीम का जो ड्रीम है और दुग को फिर से चेस कर सकते हैं और इतना भरोसा है इस टीम में क्यूंकि बहुत क्वालिटी क्रिकेटर्स है इन दे ओ लोग मैच हुई नर है और जब तक नौर न जो है जब तक आप ICC वर्लकप जैसे वेंट जब तक नहीं जीत होगे तब तक इस टीम में सब मेंबर्स को नौर न दिल में तो चुपते सोचने लग नहीं है प्लान करने लगी है येस जब तक अभी नेक्स सीरीज नहीं आता तब तक हम ये नौर न हम भूलने ही पाएंगे so preparation start कर दी है मतलब T20 World Cup को लेकर हमने already preparation start करी है so बहुत बड़ा platform है again हमें खुद को साबीद करने के लिए so हम लोग prepare हो रहे उस चीज़ के लिए अब एक woman cricketer की जो journey होती है मिताली हम उस पर बात करना चाहेंगे मैंने जो अपने sports cover करते हुए career में देखा है अब perspective बदल रहा है लेकिन बहुत साल से women's cricket को seriously स्टॉप नहीं आते तो stop gap के मेरे को बोलता ठीक एक ओवर के लिए तु खडी रहे हुए पर बॉल मत पक्रान लग जाएगी so slowly slowly मेरा interest हुए पर डेवलाफ होते गए और घर पे एक मौहल था sports को मतलब मेरा घर पे नहीं अंटी के घर पे sports देखते रहते तो कोई इतना professional नहीं था क्योंकि गाओं में उतना sports के particularly cricket जैसे sports को इंपोर्टेंस नहीं दिया जाते थे basically वह पे football बहुत खेल थे लोग या वोलीवाल खेल थे क्योंकि expensive थोड़ा कम है बाकी sports थोड़ा कम है बाकी sports थोड़ा expensive है तो बाकी लोग खेल नहीं पाते थे इतना and secondly like 90th World Cup मेर कभी भी आदे घर पे सारे तब TV इतना नहीं होते थे गाओं में तो अंटी के घर पे सब बैठा हुए अर्जेंटिना वसे वेस जर्मनी का मैज देख रहे and जैसे अर्जेंटिना हार गे घर में सब रोने लग गए मरादोना के वज़से actually sports का jo feelings है वो जो जुनून है वो पैशान है में उनको जाथ आज़ी आपको बहुत प्यारे क्यूंकी मैने सुना है आप सब जगा मारडोना लिखती थी जब क्रैक्टिस करना होता था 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 पैंसे तो आप मारडोना लिखती थी बिल्कुल, बिल्कुल, क्योंकि में अच्छली मेरा फॉस्ट आइकोनिक हीरो मैने टीवी पे देखा हूँ है दियोगो मेरा डूना मैं ही सोस्टे थी यार क्या परसेन है अर्जंटिना ऐसे कंट्री कितना दूर है अपने देश से अर्जंटिना हार गया अगलबर आश्याच आज़ आट इम्पक्त आज़ से अपको उपर आए अग्टिनाट्ट में पर स्टेम वेंस वोग कॉप फाइनल देखे थी कालकाटा मीदें गद्रोंगांस में बितून अस्ट्रेलिया निउसिलीड अन्वाँ पे 110 बेलिंड लाग फिस्टेरीक के लोग सभ महीं थे उस यू थे वहलोग क्याश्टीग हे पॉलसर वहलोग कर दो तो फ्रस्टामें के बद मेरे रिलाइस की जो अगर में इससृट्स को अगर मैं इसपोर्स को एज प्रफि बिंग भी करते हुअ। मैं बाइटिंग । बाइटिंग भी नहीं बोला था। मैं बैटिंग भी करते हुआ। कि जो मुझे बैटिंग करना जादा पसंद थी। उनो पार्सली भी दिविए भी आसदा पॉल दाल। तो मैंने जब बॉल दली, उनको मेरा action, मेरा height अब बहुत पसंद आया, बात में उन्होंने बताया उस टाया नहीं, तो मैंने एक मैन ऐसे प्रैक्टिस करते गई, बट एक दिन भी बैडिंग नहीं मिला, मैंने बहुत दिसिपोइंटे हो गई थे, बट फिर जब पता चला, जो बॉलिंग इंपॉर्टेंट हो गए लाइफ में, तो बस शुरू हो गया, उसकी उपर इंपॉर्टिस को डिवलप करने की खोशिश करते गई, बट सेन ने बताया, जो मैंने अपने कोचिंग केरियर में, में मैं जो, जितना भी मैंने कोचिंग करवा, इतना अच्छे एक्षन, मेरो को बॉलिंग एक्षन नहीं मिलाता किसी के पास, जो इतना स्मूथ हो, जिसका हाइट भी अच्छे हो, इसलिए मैं नहीं चाहती थे, आपका जो नेचरल जो टेलेंट है, में spoil करके अब कोई और जगा में बिखा तमाम चीजें परफेक्ट होगे तो उनका कॉल था एक्चुली जी पूनम सब चीज परफेक्ट नहीं होती ना लाइफ में और आपने में बहुत मुश्किल चाइल्ड हुड देखा है आप चॉल में भी रहे हैं मैंने इभी पढ़ा है कि आपके पापा ने पैसे उधार लेकर आपके लिए पहली किट ली थी जब आपको प्रोफेशनल ट्रेनिंग करनी थी और आज ऐसा है कि आप अपने पापा से कहती है कि कामवाम छोड तो आपके केर ओफ यू है ना काफी स्रगल था मतलब मैं मिडल क्लास फैमिली से बिलॉंग करती हूँ तो मुम्मी पापा ने बहुत स्रगल किया बच्पन में क्रिकेट खेलने का बहुत शॉक था मुझे और मुझे कुछ आइड़ नहीं था कि क्रिकेट खेलना है मुझे पसंता क्रिकेट खेलना मैंने वस उनको बोला कि मुझे क्रिकेट खेलना है लेकिन उन्होंने जब बता कि अगर खेलना है तो पूरा खेलना पड़ेगा ऐसे नहीं होना चाहिए कि एक-दो साल बाद आप बोलोगे अभी बोर हो रहा है अभी अभी नहीं खेलना है तो ऐसे मतलब फैमिली की जो बैग्राउंड थी मतलब ममी पापा कितना श्रगल कर रहे थे वो मुझे आइडा नहीं था क्योंकि मैं छोटी थी लेकिन तब पापा ने उधार लेके पैसे लिया थे मुझे अब भी मतलब के टाइम पर तो बहुत डिफिकल्ट हो रही थी कि दोनों को साथ में जस्टिफाई कर पाऊंगी तो इसलिए जब डिसीशन लिया तो मैं क्रिकेट में अलरी इंडियन टीम की रेकनिंग में थी तो इसलिए मैंने क्रिकेट चूस किया पर तब भी मैं सिफ क्रिकेट डाड के ले खेलती थी और लेकिन अब ही जब मैं सोचती हूँ जब मैं उनसे बात होती है मेरी तो मैं उनको बोलती हूँ कि thank you very much कि मुझे क्रिकेट में दाला है कि मुझे एक opportunity आपने create किया है कि मैं independent woman बनूँ अपनी एक identity create करूँ इस world में और ये ये उनके वज़े से हौई ये उनकी decision थी कि मैं क्रिकेटर बनूँ तो I think obviously मुझे कोई regret नहीं कि मैं dancer नहीं बन पाई पर ये कि I'm very happy that I could fulfill my dad's dream identity की बात की मिताली ने identity को लेकर एक चोटी सी जो problem थी अभी जब world cup चल रहा था अभी twitter पर तो trend किया bat like a girl आपने भी देखा होगा कि अगर आप बैटिंग करें तो लड़की की तरह करें जो बहुत कम कहते हैं लोग लेकिन एक चीज से बहुत लोगों को problem थी कि आप लोगों को बार बार lady virat, lady sehwag, lady so and so कहा जाता था जिसको बहुत criticism सुनना पड़ा but I would want to know के आपका क्या opinion है Julian, आपको कैसा लगता आपको कोई बोले lady soe bakhtar अबी तक हूँ बता है नहीं, actually I prefer my खुद का इडेंटिटी मैं sports को gender bias के तरह नहीं देखती हूँ हमेशा sports is one game जहां पर कोई भी खेल सकते and इतना तो सब के पास इतना passion होना चाहिए जो आप जो भी काम करें उस काम के साथ आप जूट जाए and उसमें अगा gender bias आप करते रहो gender differences create करते रहोगे तो फिर I don't think हम लोग कहीं पे भी नहीं रह सकते and जब मैं इन्हें क्रिकेट खेलना शुरू किया तो बहुत जगा से ऐसे tone मिलते रहते थे क्योंकि मैं आइस तो ट्रावलो 60-65 किलोमेटर वन साइ by local train तो जब सुनते थे सुन्टे थे सुन्टे थे तो काफी लोग सुनते थे जो क्या करते हैं अप इतना सुन्टे कहां जाते हैं अखेली अखेली तो मैं बोलते थे मैं क्रिकेट सिखने जाते हूं तो लोग का चेहरा ही डिफेरें हो जाते थे लोग बोलते थे क्रिकेट लड़कियां ऐसे सोच था अभी भी है शायद अभी साइद चेंज हो रहा है बट I still I believe that हम लोग को समाज में एचीज बहुत इंपर्टन थे हम हर चीज को लड़का और लड़की में डिवाइट कर देता है ज़िए स्कूल में अगर कोई फास्ट हुआ तो वो लड़कों में फास्ट हुआ और ये लड़की में फास्ट हुआ I don't think so, हम लोग कभी बोलते हैं जो ये फास्ट हुआ I think that that change होना चाहिए 21st century में आके आज भी हम लोग अपना ऐसे women हम लोग अपना खुद का identity के लिए लड़ते हैं identity के लिए हम लोग जगरते रहते and secondly 365 days में एक ही दिन women's day माना जाता है सबसे दुख की बात है तो मैं इसलिए बोलते हुआ हमेशा सब को जो sports को आप compare मत करो, men's and women's में compare मत करो sports एक ही है and उसमें सब को participate करने का equally हक है so that's my opinion and में अपना identity खुद बनना चाहती हुआ में जैसे मिधाली ने बोले जो उसने पापा के वज़े से उसने एक खुद की एक responsibility के साथ उसने जो identity create किया I think हम सब में individually हम लोगों ने अपने identity कुद ने बनाए मिताली अभी तक I'm sure आप ऐसा ही सोचती थी लेकिन अब मिताली क्या सोचती है क्या बोलती है वो सब को पता होता है और ऐसा ही एक सवाल आप से पुछा किया था एक प्रेस कॉंफरेंस में कि आपका फेवरिट it made me feel that you know it made me feel as a world cup was irrelevant for him, the women's world cup and वो इतनी बड़ी स्टेज नही है उस प्रेस रिपोर्टर के लिए क्यूंकि वो ऐसे सवाल पूचा तो मैनने उनसे यह पूचा कि अगर men's world cup होता तो आप यह question men cricketer को पूचते तो I felt it was as you mentioned कि एक player को बहुत एक woman cricketer को बहुत छोटा महसूस किया गया था पर otherwise I think there was nothing bad in the question लेकि सब के अपनी favorites होते हैं लेकिन एक और चीज़ भी है कि महिलाओं को बहुत objectify आज भी किया जाता है जो हम लगातार feel करते हैं और social media में भी मैने अभी आपका एक tweet देखा था जो किसी ने आपको tweet किया sweat patch के उपर और आपने उसका बेबाग तरीके से जवाब दिया जिसकी जरूरत थी I think woman को बहुत ज़ादा judge किया जाता है हर चीज के लिए and जैसे जुलन ने बोला है कि जो सामान था है जो एक्वालिटी है वो हर किसी के लिए होनी चाहिए whether आप sports person sports person हो या ना हो and social media is something कि okay अगर मैंने वो post किया है I think people should see who's part of the picture क्यूंकि उसमें ex captain थी India की दो current India players थे तो rather than appreciating them being part of the picture लोग ये देखते हैं कि कौन सा dress पहना गया है whether it is suiting her or not or as a sports person अगर मैं ग्राउं पे हूँ two hours के लिए it is but obvious as a human I will sweat अगर मैं उसको चूपा रही हूँ that means I am not true to myself or I am not promoting you know the the reality of human humanity you know क्यूंकि अगर मैं प्राउं नही होती तो obviously it is it is something wrong with me क्यूंकि I am sure सब को पता है कि the importance of you know sweating and everybody sweats everybody does so it is nothing new लेकिन शायद उस इंसान को वही सबसे ज़्यादा दिखा होगा उस picture में and it shows कि what he intend to see and not the other good things about the picture लगातार example set कर रही है मिताली जूलन पूनम जब भी आपके heroes होते हैं आपकी जिंदगी पे बहुत बदलाव आता है उनसे लेगिन कई बार ये जो बदलाव आ रहा होता है जूलन ये सरहद के उस पार भी आ रहा होता है इस से related एक स्टोरी हमने देखी कि काइनात इम्तियाज पाकिस्तान की fast bowler है जिनकी hero जूलन है और match के बाद या match से पहले वो जूलन से मिलने आई कि मेरी life में जो change आया जो मैंने decision लिया fast bowler बनने का वो आपको देख कर लिया Actually हम लोग 2005 में Asia Cup खेलने गएते Pakistan कराची में and final match में she was a ball picker and मुझे पता भी नहीं था and इस World Cup में हम लोग में खेले and match was very tense था and match जीते हम लोग and जीतने के बाद मैं जब dressing room पे आ रहे थी तो एक लड़की आये मेरे पास and generally बहुत कम होता है immediate match आने के बाद आप opposition के साथ बात करते हो थोड़ा time लेता है but hotel में जाके फिर बात करते है but एकदम से लड़की आई मेरे पास तो मैं लगा मैंने कुछ बोली उसको या किसी को कुछ बोल दी होगा match पे हासाइद उसने बोलना है दीदी आपको कोई बुला रहा है ज़रा चुप रहा करो ज़ादा मत बोला करो तो मैं एह सोच रही थी फिर उन्होंने आके बताया मैं आपसे दो मिनिट बात कर सचती हूँ हमीं बताये फिर मैं आपसे बोला मैंने से कुछ चीज बात करना चाहती है बोला नहीं आपने मेरे लाइप में बहुत इंपॉर्टन रोल प्ले मैं आपसे बात कर रहे हूँ आप मैंने क्या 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 मुझे एक्टली मैं डर गई ती उस ताइम मैं बहुत अब एव्टन थी तो इसने बताये जो आप 2005 पे जा बेशा कप खेलने आये थे तो मैं मैं इस्कूल गल थी उस ताइम हम लोगों को दूटी मिला था बॉल पिकर की अब जब आप बाउंडरी लाइन पर फिल्डिंग कर रहे था अब इतना लंबे थे इतना तेज बॉल डाल रहे हूँ वो देख के मुझे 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 क्रिकेट खेलने का फास बोलर बनने का जब में घरबलों को बताई तो आपके सारे वीडियो देखा है उन सब को उन्होंने फिर मुझे एंकरेज किया क्रिकेट खेलने के लिए और उनके रिलेजन्स में बहुत दिक्कत आती थी तो घरबलों में उनको भी बहुत सारे प्रॉबलम्स हुए पर स्टिल उनके पैरेंस में उनको पॉट किया और सुनके मुझे बहुत अच्छा लगा मैं ड़िया यह स्टोरी है है क्या बात कर रहु हो आफ्टर दाट, आफ्टर दाट, आफ्टर दाट, येस, कुछ अच्छा काम तो कही ना कही तो किया, जो जिस दो देशों में इतना जादा टेंशन रहता है हमेशा, और वहां पे एक स्पोर्ट्स परसेन, ऑपोजिस्टीम की एक लेर्की को बोल रहे हैं, तुम मेरी हीरो हो, या में आपको देखके अपने क्रिकेट खेलना शुरू की, वो मेरे लिए भौद वर अचिवमेंट है, सो फर. पाकस्तान की लव स्टोरी एक अलग तरह की, हम आगे बढ़ते है, समय हमारे पास कम है, लेकिन मैं यहां से और कोई सवाल अगर पूछना चाहे, तो लेना चाहोंगी. Yes. Mike. Poochay, we come to you. Yeah, this was a really interesting conversation, and we are great fans of yours, all three of you. I am heading a school where my girls play cricket and football, and they have always made it up to the Nationals. I would like to know whether there was a teacher, a coach in your life, that you can never, you know, say enough thanks to, Mithali, whom you would like to recall, we are very close to Teachers Day, 5th September, someone who can be an inspiration for all the girls who are watching this program, especially the schoolgirls who are passionate about cricket. Well, I have two people to thank. Definitely my school, because when I started playing cricket, I was in the first standard, and because of my class teacher, unhoonai mujhe bula hai ki, why do you play for a different club? Our own school has a school team. Toh, I enrolled myself, and tabse mere jo school hai, they've been very supportive, kyunki bhoat bara aisa huwa hai ki, I've missed exams, and they used to give me exams in the summer vacation. I used to sit for exams in the summer vacation. So, the way they have supported me, if not for that, maybe I would have struggled even more during those period. And I met my coach, late Sampat Kumar. He was the one who coached me from the beginning. And he was a very tough taskmaster. But unfortunately, he wasn't alive when I first made my debut for the country. He expired before I could actually show him that, you know, I'm wearing India colors. His student is going to represent India. That was quite an emotional thing for me. He's one of them who created the foundation for me as a player that I am today. He promised my parents that I would represent India by the age of 14 years. I almost did. I was the first standby for the 97 World Cup. And because they thought I was too young to absorb the World Cup pressure, so they made me the first standby. And there were a lot of times where he was very strict. I can relate a number of instances, which molded me into a very strong player that I could play my peak, the peak of my career with a lot of injuries, with a lot of injuries. And I could do that because he made sure ki whenever, during the training session, if I had any injuries, a lot of time, hamloho kaita hain ki, a cha lagdaya toh you rest for two, three days. He never allowed me to rest. He said, you continue playing with the injury. Kyunki jab India ko tumari zarurat hogi, and you are injured, you should still be able to take on the field. And I think that is something that has always been with me. And in spite of a lot of injuries, I think I've never missed a match playing for my country. The mic is very much, please give me a mic here. Please, just one question. Hi, I would like to know from all three of you, did you guys ever face any challenges from your male counterparts? I mean, were you ever made feel inferior to them in any manner or not equal to them? Did anybody make you feel like that? I think I met many people in the training a lot of different personalities. I met many people from the field. And many people have told me a lot of things. They've said, why are you playing cricket? Why are you wasting your time? Go back home. Male cricketers are very supportive. We've met many times in NCAA because we've met many times in rehab. And we're the opposite. We talk very well. As a male counterpart, what do you expect? Same respect. Same respect we get. Same respect we get. We also give respect to them. And definitely we discuss a lot of things regarding cricket. So including Rahul Ravir, Sevaag, Irfan, Mohammed Swami. People who are there. And when I went there, all of them have been very clear. All of them have talked about the amount of people from the field in the field. And they've explained what we've explained. And they've asked us about cricket. Because they have been shocked at women's cricket. They have been shocked at women's cricket. नहीं पाते हैं. जितना भी discussion होता है, वहाँ पर सारे details हो लोग हम लोग असे ले लेता है. पुन्यम, आपकी life में कभी ऐसा हुआ है? क्योंकि आप मुंबई में रही हैं, जहां लड़कियां ज्यादा freedom से जीती हैं. लेकिन तभी आपको कभी ऐसा फील हुआ कि क्रिकेटर होने की वज़े से कोई ऐसे करता है, बोलता है कुछ? कभी ऐसे हुआ नहीं, लेकिन जब मैं खेलती थी काफी अच्छा खेल लेती थी क्योंकि और मुझे कोई नहीं बोलता था लेकिन जब गली में लडकों के साथ खेलती थी है ना? हाँ, तभी मैचेस खेलती थी लेकिन अच्छा खेल लेती थी तो कोई कुछ बोलता नहीं था लेकिन जब मैं नेट्स में खेलती थी बोईस को, तो बोईस एक दुसरे को चिडाते थे कि क्या तुझे लडकी ने मारा तो ऐसे करके उन में ही स्लेजिंग होती रहती थी तो मैंने कभी वो चीज़ फेस नहीं गरी ये अच्छा राय मेरे साथ ही एक सवाल ये पूछना चाह रहे है यहां से प्लीज माइक दे दीजे मेरे नवे स्वाई कुरेशिये मैं स्पोर्ट सेकेटरी ऑफ इंडिया होता था फाइनल मैच जब मैं देख रहा था मिताली नौरन बचे थे तो मैंने अपने दाथ नो आधना हुनोच लिए मैंने अपनी सीट तोड़ दी थी आप इतनी कूल काम ऐसे थी कि मुझे अलमूस ऐसा लगा फर ए मिनट गुसा भी आया है कि आप अपनी हार से बड़े खुश्यर कंटेंटेंटेंड है आप इतनी कूल कैसे रह पाती है कैप्टन कूल मेरी नेचर यह ऐसी है कि I am an introvert, a soft-hearted person तो मेरी, मैं प्लेयर्स को भी इतना गुसा नहीं करती हो क्यूंकि मैं जानती हूँ मेरे को पता है क्यूंकि जब आप खेल रहे हो जब मैच खेल रहे हो जब आप अपना skill execute कर रहे हो तो यह बहुत important है कि आप प्लेयर्स को और अपने आपको क्यूंकि उसी जोन में आप उनसे बेस्ट ले सकते हैं और अपना best दे सकते हैं और सही भी सोच सकते हैं कि इससीवेशन को कैसे हांडल करना है अगर हम नर्वस हो जाते हैं या अग्रेसिव हो जाते हैं तो यह उसीज़ एनरजी फोर रांग पर्पॉस जब नाइन रंस से हारे हैं इससीज़ भी जानती हूं कि Cricket is not life to me I know there is life beyond cricket It's a sport at the end of the day हार जीत होती है You'll have to detach yourself and analyze and move on as a player क्यूंकि उसी में ग्रोथ है एक सवाल जूलन सबसे जादा गुसा आता कि किसको है वैसे टीम में हर मन को आती है उसको बहुत जड़ा गुसा आती है हर चीज उसके हिसाब से perfect होना चाहिए and अगर कुछ नहीं हुआ तो फिर इमिडेट उसके शकल से पता चल देते and मिथाली मिथाली गुसा करते है strip कुछ लोह के सामने और ओभी high to eye contacts team meetings लेती है जब बस अगर कोई सामने बैठ गए बस उसके लास्ट दे है हो like school teacher typical school teacher की तरह बात करेगा and उसके तो बोलने का मौका ही मिलने ही मिलता जो सामने रहते है so I face that so I know but one thing उसके साथ add करती हूँ मैं इतना cool काम लड़की मही नहीं देखा क्योंकि हर चीज में अपने आपको बहुत अच्छा तरीका से वो हैंडल करती है उनकी बस में हम लोग डांस करते हैं मस्ती कर रहे हैं के लिए कोने में अपने किताब लेकर बैठी है पता नहीं क्या पढ़ रहे है उतना शोर मच रहे है बस में गाना चल रहे है कुछ भी हो रहे है but आपने जोन से बाहर कभी नहीं आती है so that was our quality बिताली के आपको हम लें पहले से पढ़ती हूँ इस बार लाइव आगया तो शायद लोगों को ये अलग लगा होगा कि कोई प्लेयर बुक लेके पढ़ रहा है पर मैं बुक इसलिए पढ़ती हूँ एक तो क्यूंकि उस वर्क नाइंटीज में हम लोग तो ट्रेइन से बहुत ट्रैवल किया है तो बहुत टाइम होती थी हमाय पास एक उस ताट इस रीजन वाइव स्टाटेड रीडिंग एंड ऐसे भी फेस आया जब मैं पैड़प के वेट करती थी जब मेरी चांस आए तो बहुत बोर हो जाती हूँ कि कभी-कबर करती है कि उतने देर बात करूँ तो मैंने सोचा बुक लेकर आती तो शायद ये टाइम में अपने आप पे अच्छा इन्वेस्ट कर सकती हूँ तो बहुत बहुत ही क्लोज होती है या कोई चैलेंजिंग सिच्वेशन होता है तो प्रीकंसिव नोशन के प्रीकंसिव नोशन यूजली हो जाता है कि आप ओर अनलाइज करेंगे कि अच्छा ठीके वो स्ट्रगल हो रही है या बोलर बहुत अच्छा दाल रहा है तो बाहर बैटके अंग्जाइटी लेवल बढ़ जाती है तो इससे अच्छा आप अगर मैं बुक पढ़ रही हूं तो जब मैं अंदर जाती हूं तो मैं situation को अपने हिसाब से study कर सकती हूं और अपने best ability से खेल सकती हूं ना कि पहले से ही मैं सोच के जाऊं अंदर कि मैं ऐसे खेलूंगी क्यूंकि usually sports is something is very uncertain or it is very spontaneous thing कि आपको उस वक्त कैसे कहलना है कैसे situation analyze करना ना कि आप prepared करके जाएं क्यूंकि situation आपके preparation की हिसाब से नहीं मिलती है बिल्कुल कोई भी चीज आपकी preparation की हिसाब से हो ज़रूरी नहीं है लेकिन आज जो हमारी बातचीत रही बहुत शांदार रही आपको हम बहुत सारी शुपकामना है देंगे हम सब की तरफ से और उमीद करेंगे कि एक ICC का खिताब आपके हाथों में हो ट्रोफी आप उठाएं और वापस लोटें बहुत शुक्रिया थैंक्यू